दोस्तो अपने अगर हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज प्लीज सब्सक्राइब कर लें और बगल वाले घंटे को भी दबादें क्योंकि हम लाते रहते हैं नए-नए बिजनिस आइडियाज और नएनी जैनकारी के वाला फेल दोस्तो यदि हम पैकिंग इंडस्टी की बात करें तो हम पाएंगे कि क्रगोटेट बॉक्सेस का इस इंडस्टी में बहुत ही आहम रूल है क्योंकि इसका उप्योग सभी प्रकार के इंडस्टी जैसे इलेक्रोनिक समान बनाने वाले इंडस्टी गाडियों के पार्ट्स बन की पैकेजिंग के लिए पेलिए के समान को एक जगे से दूसरे पहुंचताने के लिए इसको अच्छी तरह पैकेजिंग करने किया होँ सकता होती है इसी के लिए को में रूप से यूज किया जाता है , डोस्तो आज खुद का करगटेट बॉक्स का बिजनेस सुलूग कर सकते हैं उसके लिए कौन-कौन से मसीन और राव मेट्रियल्स की जरूत होंगी कैसे करगटेट बॉक्स बना सकते हैं कैसे अपने त्यार माल को बेश सकते हैं तो वीडियो देखे दोस्तों यदि कोई कमपनी किसी प्रॉडग का पर्डदेश्टन इंडिया में कर रहा है तो वह उस प्रडदक्ट को एक्सपॉर्ट करके बिदेसो तक पहुचा सकता है लेकिन बिदेसों तक अफों में पर्डद को सुरप्षित पहुचाने के लिए कमपनी को प्रगटट बॉक्स को यूज में लाकर पैकेजिंग करनी होगी जिससे उसका पॉड़क्त विदेश में सुरप्षित पहुश सके हैं ठीक उसी तरह माहन लिजे कि कोई कमपनी दिल्ली में कोई पॉड़क्स बनाती है और उसे देश के कोने कोने तक भेजना है तो कमपनी को रगटट बॉक्स का यूज करेगी ताकि उनके प्रडटक्स खराब ना हो सकें दोस्तों हम उनका कंपनी के लिए प्रगटट बॉक्स मैनिफेक्शर कर एक प्रॉफिट वरा बिजनेस सुनकर सकते हैं दोस्तों आपको इसके लिए अलग-अलग कंपनी से में उनक में आता है बजार में आपको अलग अलग थिकनेस के पेपर मिल जाएंगे दोस्तों पेपर को हम उसके थिकनेस या फिर GSM के जरीए मेजर करते हैं यानि मापते हैं यानि पेपर की थिकनेस जितनी ज्यादा होगी उसकी मूटाई उतनी ज्यादा होगी आपको यह पेपर बज के लिए ग्लू यानि चिपकाने का पदा सिलाई करने की तार और प्रिंट करने के लिए कुछ इंक्स की जुरूत होती है और वहीं कुर्गोटेट बॉक्स बनाने के लिए मेंली छे मसीन की जुरूत होती है पहली कुर्गोटेट मसीन दूसरी प्रिंटिंग मसीन तीसरी सीट cutting machine, 4-4-5-5-5 punching or die cutting machine और 6-6-6 stitching machine साथी साथ 2-3 छोटी छोटी मसीन की जोड़त पड़ती है जैसे weighing machine, major, scale, is जादी, दोस्तो बजार में आप कोई सारी machine semi-automatic और fully automatic में मिल जाएंगे अलग-अलग production capacity और price के हिसाब से, आप अपने जरुत और budget के हिसाब से ये मसील खरीज़ सकते हैं और को क्रोड़ेटट बॉक्स की मेनिफेक्ट्रिंग कम्पनी की मांग के आधार पर अलग-अलग साइज ये मोटाई जैसे 2 प्लाइ, 3 प्लाइ, 5 प्लाइ, 7 प्लाइ, 9 प्लाइ में की जाती है हर company की अलग-अलग जुरुरत होती है और हमें उसके हिसाब से box को तियार करना होता है किसी को छोटे box चाहिए होते हैं और किसी customer को बड़े box उसके लिए हमें उसके हिसाब से paper का stock अपने पास रखना होता है और उसका production करना होता है चलिए दोस्तों हम समझते हैं कि हम कैसे इसे त्यार करते हैं दोस्तों, carton box का manufacturing शुरू होता है उसके design से पहले हम customer का design त्यार करते हैं और फिर उसी design के अधार पर हम उसका production शुरू करते हैं production शुरू करने के लिए सबसे पहले paper के roll को production machine में set किया जाता है paper के एक सीरे को machine के दूसरे छोड पे लगा दिया जाता है production machine carton box बनाने के लिए main part होता है इस machine में heater लगे होते हैं जिसे पहले गरम किया जाता है और उसके जरिए glue को डाल के पिगला लिया जाता है बिल्कुल पानी के जैसा और फिर उसी glue के जरिए दो paper की seats आपस में चिपका कर एक करगटेट seat त्यार हो जाती है जिसे हम दो ply करगटेट seat कहते हैं किसी तरह हम तीन ply, चार ply या उससे भी ज़्यादा की seat त्यार कर सकते हैं जिस customer की जैसी जरुत हो उसके हिसाब से और अब इस त्यार seat को seat cutting machine के जरी एक काटी है जाता है और काटी हुई seats को हम अलग रख देते हैं दोस्तो अगर आप printed box बनाना चाहते हैं यानि किसी company का logo, design या नाम प्रिंट करना चाहते हैं तो हमें seat cutting machine के दवारा customer की जरुत के हिसाब से seats काटनी होती है और फिर उस काटी हुई seats पे वो design printing machine के दवारा print कर सकते हैं printing machine में plates लगी होती है जिनके जरी वो design आपके काटे हुई seats पे प्रिंट हो जाती है अब दोस्तों printing किये हुए paper को करगटेट seat के साथ पेस्टिंग machine में डालना होता है जिसके जरी एक करगटेट seat और printing किया हुआ paper आपस में चिपक जाते हैं और अगर आपको plain box बनाना हो तो आप plain काटे हुए seats को करगटेट seat के साथ पेस्टिंग machine में डालना होता है यदि आपको ज़्यादा थिकनेस वाले box बनाने हैं यानि मोटे box बनाने हैं जैसे टीवी फ्रीज के जो boxes होते हैं तो उसके लिए तीन पांच या उससे भी ज़्यादा की करगटेट seat को पेस्टिंग machine में डालना होता है जिससे वो सारे आपस में चिपक जाते हैं और उनकी ठीकनेस यानि मुटाई ज्यादा हो जाती है अब इन चिपके हुए करगटेट seat को पंचिंग machine में डाला जाता है जिसमें डाई की मदद से इस seats को box का shape दिया जाता है यानि हमें box को जहां से fold करना होता है वहाँ punching machine उसके हिसाब से काड़ दोती है या फिर अगर कहीं hole की ज़रूत होती है तो punching machine उसमें hole कर दोती है पंच करने के बाद आप easily करगटेट seat को box का shape दे सकते हैं यानि हम जहां से उसे fold करना चाहें वहाँ से fold कर सकते हैं अब punching machine के द्वारा काटे हुए छोटे box को manually gum के द्वारा चिपका लिया जाता है और बड़े box को stitching machine के द्वारा stitch कर आपस में जोड दिया जाता है और त्यार हुए अलग-अलग design के box को order के अनुसार अलग-अलग customer के पास भेज दिये जाता है तो दोस्तों ये थी कुर्गटेट box को बनाने की पर के लिए लेकिन हमें इसका business सुरूख करने से पहले कुछ जरूरी बातों का ध्यान रखना होगा जैसे कि पहला business plan कार्टन बक्स बिजनेस सुरूख करने से पहले इसका business plan या project report जरूर बनाए ताकि business में आने वाली problems का पता आपको पहले से हो साथी साथ market को research करें और market की demand को समझे और अपने competitor की pricing और quality को भी चेक करें क्योंकि कौन सा box कितने में बेच रहे है साथी साथ सारे legal documents complete कर ले और अपने business का registration भी करा ले इसके लिए आपको हर जरूरी license लेने की जुरूत है जो इस business के लिए जरूरी है और आपको pollution और labor department से भी इन OC लेना पड़ेगा ताकि किसी एक supplier के पास paper का stock ना हो तो आप दूसरे supplier से खरीद कर अपना production जारी रख सकें अच्छे packaging box बनाने के लिए आपको अच्छे craft paper, glue और अने raw materials बजार से खरीदने की जुरूत होगी साथी साथ आपको अपने business को promote करने की भी जुरूत होगी आपको google के search result में आना होगा इसलिए अपनी company के नाम से एक अच्छी website भी बनवाल है इसके अलावा अपने business का registration इंडिया मार्ट, google, export इंडिया, just dial पर जरूर कराएं और आपको अपने business को चलाने के लिए एक बड़े space की भी जुरूत होगी जहां से आप अपना production भी कर सके और साथी साथ office का काम भी देख सके और एक बात का ध्यान और रखें कि जहां आप factory शुरू करें वो जगा रोड के करीब हो और वहाँ electricity और labor की ज्यादा problem ना हो तो दोस्तो इस वीडियो में इतना है आपको इस business से जोड़ी कोई भी information चाहिए तो आप हमसे comment करके बता सकते हैं उमीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो जोड़ी पसंद आई होगी तो प्लीज वीडियो को लाइक और सेर करना ना भूले और चैनल को सब्सक्राइब कर ले ताकि नए नए बिजनेस आडियास पहुँचे सबसे पहले आपके पास